हेलो बच्चों, welcome to Kidpad Learning App powered by BeaconLight publication. I am your maths teacher और आज हम पढ़ेंगे चैप्टर comparison. comparison करना। ओके, देखो बहुत सी बार ऐसा होता है कि आपको बोलते हैं कि आपकी हाइट कम है, इनकी हाइट ज़्यादा है, या ऐसा बोला जाता है कि वो हैवी है और वो लाइट है, या फिर बोला जाता है ये लॉन्ग है और ये शॉर्ट है। ठीक है, तो ये सब क्या होता है बच्चों? ये सब होता है comparison. ओके, हम दो चीज़ों में, कोई भी दो ऑब्जेक्ट्स में comparison करते हैं। ठीक है, यही comparison को हम अपने स्टडी में आगे समझेंगे। Here let's compare big and small. Lion देखा है आपने? देखा है? I guess आपने टीवी पे देखा होगा या फिर जू में देखा होगा। तो ये तो है लायन और ये, ये है एक रैबिट। ओके, तो देखो ये लायन क्या कह रहा है? ये कह रहा है I am big. Okay, और ये जो रैबिट है ये क्या कह रहा है? I am small. Okay, तो आपने देखा जो लायन होता है वो बड़ा होता है और अगर रैबिट को देखोगे, रैबिट को ये देखो वो छोटा होता है, इतना सा भी होता है, इतना छोटा भी होता है, लेकिन लायन तो आप देखोगे ना आपसे भी बड़ा होता है। ठीक है, that means lion is big, I am big and here he is saying that I am small, मैं छोटा हूँ। Okay, so this rabbit is small. Now look at the figures in each of the six sections. Circle the smaller figure in each box. हमें छोटे फिगर में क्या करना है? सर्किल करना है। देखो यहाँ पे कॉल है, यहाँ पे लाइन है, तो ये छोटा हुआ। ओके, यहाँ देखो दोनों में कौन, ये स्ट्रॉबेरी छोटी दिख रही है। ओके, अब देखो ये आपको खुद कंपेयर करना है, इन दोनों को आप कंपेयर करो, जो स्मॉलर है उसको सर्किल करो, इन दोनों को भी कंपेयर करके देखो कि स्मॉलर कौन है और बिगर कौन है। Okay, now same and different. Okay, यहाँ पे भी आपको कंपेयर करना, चलो यहाँ हम कंपेयर कर लेते हैं कि एप्पल तो छोटा है और ये पंपकिन बड़ा है, ऐसे ही ये छोटा है और ये ट्री जो है वो बड़ा है। Okay, now same and different, same and different. Same और डिफरेंट क्या होता है? जैसे आपकी सबकी यूनिफॉर्म कैसी होती है? सेम, लेकिन जब आप यूनिफॉर्म नहीं पहनते हो उस दिन आप सब लोगों के जो कपड़े होते हैं, सब लोगों के जो आउटफिट होते हैं वो क्या होते हैं? डिफरेंट डिफरेंट, अलग-अलग चीजें पहनते हो, अलग-अलग कलर्स होते हैं, अलग-अलग डिजाइन होती है। और जब यूनिफॉर्म पहनते हो तो सब कैसे होते हैं? सेम होते हैं। ठीक है, ये देखो दोनों क्या है? मैंगो। क्या है? मैंगो। तो ये दोनों क्या हुए?
सेम, एक जैसे हैं, सेम है। These mangoes are same. अब ये देखो, ये दो ऑब्जेक्ट्स हैं, एक मैंगो है और एक एप्पल है। अब मैंगो और एप्पल क्या सेम होता है? नहीं होता ना, अलग-अलग होता है। कुछ बच्चों को मैंगो पसंद है, कुछ बच्चों को एप्पल पसंद है। तो मैंगो यानी कि आम और एप्पल मतलब सेब दोनों अलग-अलग होते हैं, तो दे आर डिफरेंट। ओके, तो जब भी हमको सेम को बताना होगा हम एस लिखेंगे, सेम का एस, और डिफरेंट के लिए हम डी लिखेंगे, डिफरेंट का कैपिटल डी। ओके, सो यहाँ पे आपको ये दोनों सेम दिख रहा है ना, तो यहाँ लिख दो एस। यहाँ पे आपको ये तीनों कैसे दिख रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट, यहाँ पर आ जाएगा डी। इसी तरह से ये तीनों टी शर्ट सेम है तो एस, और ये तीनों डिफरेंट है, ये एक पेन है, एक फाउंटेन पेन है, एक बॉल पेन है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे डी यानी कि डिफरेंट। ओके, सिंपल एक्सरसाइज है ना बच्चों। चलिए, तो जो सिंपल है तो फिर आपको भी करनी चाहिए। ये तीनों सेम है या नहीं है देखो और लिखो। ये दोनों रेड सेम है या नहीं है देखो और सर्किल करो। Now thick and thin, thick and thin. देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे इसे और इसे, ये क्या है थिक और ये क्या है थिन, मतलब ये तो है मोटा और ये है पतला, ठीक है, मोटा पतला, thick thin, thick thin. Okay, अब एक्सरसाइज में क्या करेंगे, thick tick right on the thinner object. Thinner यानी कि पतले ऑब्जेक्ट्स पे हमें राइट करना है। देखो दोनों में से थिनर कौन सा है, दिस वन इज थिनर। दोनों में से थिनर कौन सा है, दिस वन इज थिनर। अब यहाँ पे और यहाँ पे आप पता लगा सकते हो ना बच्चों, देख के आपके बुक में, अपनी बुक में देखो और टिक करो कि कौन सा थिनर ऑब्जेक्ट है, राइट। देखो ये कैंडल कितनी मोटी सी है और ये बहुत पतली सी, तो ये थिनर है। ऐसे ही यहाँ पे ये देखो, ये आपके पास जो ट्री है ये तो बड़ा मोटा सा है, थिक है, और जो घास है वो है thin, so that will be thinner. Okay, so students आज के लेसन के लिए काफी है। नेक्स्ट लेक्चर में हम टॉल एंड शॉर्ट को भी स्टडी करेंगे। Take good care of yourself, bye bye.